नमस्कार, दृष्टि के इन न्यूज़ प्रोग्राम में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर पर चर्चा करेंगे। वह खबर जुड़ी हुई है Britain में आए एक बहुत बड़े तूफान की। उसे हम महत्वपूर्ण तो नहीं कहेंगे, वो तूफान बहुत ही कहर बरपा रहा है और चूंकि आज ही वो तूफान जो है इस तरीके से अपने प्रभाव को छोड़ रहा है, प्रभाव अपना जता रहा है, इस कारण से आज हमने आज के इन न्यूज़ टॉपिक में उसी को पिक किया है और इसका नाम क्या है, यूनिस, है ना। यूनिस तूफान ने Britain में कहर बरपाया है। क्या इससे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य हैं, इसके बारे में हम और विशेष तौर पर जानेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं कि आज की चर्चा के क्या कुछ महत्वपूर्ण बिंदु रहने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि खबर है क्या, इसके बाद समझेंगे कि यूनिस तूफान जो है एक शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन के तौर पर ये वहाँ पर अपना प्रभाव दिखा रहा है। और इसके बाद हम इसी से जुड़े हुए एक कॉन्सेप्ट स्टिंग जेट को थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे कि ये क्या टर्म है और ये आज के कॉन्टेक्स्ट में, आज की खबर के कॉन्टेक्स्ट में, यूनिस तूफान के कॉन्टेक्स्ट में ये चर्चा में क्यों है, इसके बारे में थोड़ा जानेंगे। इसके बाद हम समझेंगे कि इसके क्या कुछ प्रभाव दिख रहे हैं और पूरी चर्चा के आधार पर जो सवाल बन सकता है उस सवाल पर हम बातचीत करेंगे। तो आइए खबर की शुरुआत करते हैं। मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि जो ये सभी डायमेंशंस हैं, ये सभी डायमेंशंस किस कॉन्टेक्स्ट से जुड़े हुए हैं। तो ये चूंकि ज्योग्राफी से जुड़ा हुआ आज का विषय है, इस कारण से इसे हम जी एस के पेपर वन के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे, है ना। तो खबर क्या है, खबर को देख लें। Storm Eunice stay indoors, Met Office alert ahead of hundred miles per hour winds after storm deadly outages and travel chaos. मतलब कहने का यही हुआ कि एक और तूफान एक ही सप्ताह में, विद इन अ वीक या फिर लगभग आठ दस दिन पहले एक और तूफान आया था Britain और उसके आसपास के इलाकों में, जिसका नाम था डडले। और उसके बाद ये जो यूनिस तूफान है, इस तूफान ने भी वहाँ पर लोगों को बहुत ही नुकसान पहुँचाने का काम किया है। और वहाँ के जो मौसम विभाग ने, मौसम विभाग के माध्यम से जो चेतावनी जारी की गई है, वह चेतावनी दर्शाती है कि यह तूफान कितने अधिक जान माल की हानि पहुंचा सकता है। इसके बाद हम आगे बात करते हैं कि ये खबर ये कॉन्टेक्स्ट में यदि हम और देखें तो इस तरीके से ये जो है कुछ वार्निंग्स जारी किए गए हैं वहाँ के मौसम विभाग के द्वारा। ये कलर के माध्यम से इसे ये जो वार्निंग है, ये वार्निंग दर्शाया गया है। यहाँ पर एक तो येलो वार्निंग है जो कि इस तरीके का, ये जो है इस तरीके से ये येलो वार्निंग इस वाले पार्टिकुलर रीजन में ये येलो वार्निंग दर्शाया गया है। आज ही के दिन की बात चल रही है, सुबह सात बजे से लेकर रात में छः बजे तक के चालीस से सत्तर माइल्स पर आवर के हिसाब से हवाओं की गति रहेगी, है ना। यहाँ पर ये जो रीजन है इसके कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है। फिर ये जो डॉटेड लाइन से यहाँ पर दर्शाया गया है, यानी कि इस वाले रीजन में, इस वाले रीजन में तीन बजे से लेकर के छः बजे शाम तक के दस से तीस सेंटीमीटर स्नो फॉल की भी बात कही गई है, मतलब कि बर्फबारी की भी चेतावनी दी गई है, है ना। और इसके बाद एक एम्बर वार्निंग यहाँ इस वाले रीजन के लिए दर्शाया गया है, जो इस माध्यम से लगभग साठ से अस्सी माइल्स पर आवर की गति से हवाओं के बहने की यहाँ पर चेतावनी जारी की गई है। और इसके साथ साथ एक और है रेड वार्निंग, जो कि इस वाले जोन के लिए दर्शाई गई है और इसमें बताया गया है कि सत्तर से नब्बे माइल्स पर आवर की गति से हवाएं चलेंगी। तो कहने का मतलब ये हुआ कि Britain के मौसम विभाग ने अलग अलग रंगों के माध्यम से चेतावनी जारी की है, किस क्षेत्र में किस हिसाब से हवाओं की गति रहेगी, किस क्षेत्र में बर्फबारी की संभावनाएं ज़्यादा रहेंगी, इस तरीके से यहाँ पर बताने की कोशिश की गई है। आगे बात करते हैं, आगे इसमें क्या है। चूंकि हमने बताया कि यूनिस तूफान जो है एक शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात के तौर पर है, तो इसे हम थोड़ा सा इसके थ्रू समझने की कोशिश करें कि आखिर ये शीतोष्ण चक्रवात के तौर पर किस रूप में ये जाना जाना चाहिए, है ना। इसे यदि इंग्लिश में कहा जाए तो यह एक एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन के तौर पर कहा जा सकता है। यहाँ पर यदि मैं आपको हल्के से बताने की कोशिश करूँ, बहुत अधिक भूगोल के डीप में नहीं जाएंगे, बल्कि चूंकि जो खबर है खबर के अकॉर्डिंग हम चलने की कोशिश करेंगे, उसमें ज़्यादा हम डिटेल में नहीं जाएंगे। यदि ज़्यादा डिटेल में जाएंगे तो फिर वो लंबा, बहुत लंबा हो सकता है। यहाँ पर केवल ये समझिए कि यहाँ जो वर्तमान में Britain और उसके आसपास के क्षेत्रों में या फिर कुछ यूरोप के हिस्सों में भी, यूरोप के बाकी हिस्सों में भी जो ये चक्रवात का प्रभाव आज देखा जा रहा है, इसके पीछे क्या कुछ कारण हो सकते हैं। यदि हम पृथ्वी को इस तौर पर देखें तो ये हुआ इक्वेटर जीरो डिग्री, ये हुआ साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश जो कि क्या है, कर्क रेखा है। उसके बाद तीस डिग्री से पैंतीस डिग्री उत्तरी अक्षांश है और साठ डिग्री से पैंसठ डिग्री फिर ऊपर में पोलर रीजन हो जाता है नॉर्थ पोल। उसी तरीके से ये साउथ रीजन है, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, तीस से पैंतीस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, साठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश, फिर साउथ पोल, है ना। तो नॉर्थ पोल और साउथ पोल। जब हम बात करें कि आखिर ये जो शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात इसे क्यों कहा जा सकता है, कहने का मतलब ये है कि शीतोष्ण का मतलब क्या हुआ, शीत और उष्ण, यानी जो ठंडी वायु की धाराएं हैं और जो गर्म वायु की धाराएं हैं, ये दोनों टकरा रही हैं और ये दोनों मिलकर के शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात के तौर पर यहाँ पर जानी जा रही हैं। और ऐसा है कि ये जो शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की अवस्था है, इस पार्टिकुलर रीजन में, Britain और यूरोप के उन रीजन्स में ये सालों भर बनी रहती है। ऐसा नहीं है कि केवल एक समय के लिए बनी रहती है, लगभग सालों भर ये स्थितियां बनी रहती हैं और वहाँ पर सालों भर हल्की बारिश और तूफान जैसी स्थितियां भी देखी जा सकती हैं। तो यहाँ पर यदि हम लो प्रेशर और हाई प्रेशर के कॉन्टेक्स्ट में थोड़ा सा आपको मैं यहाँ पर ब्रीफ में बता देना चाहूँगा, तभी आप इस फिगर के माध्यम से समझ पाएंगे। लो प्रेशर का मतलब क्या हुआ? निम्न दाब। निम्न दाब का मतलब कि दबाव कम है, वायु का दबाव कम है। और हाई प्रेशर का मतलब क्या हुआ? उच्च दाब, यानी कि वायु का दबाव ज़्यादा है। वायु का दबाव कम जब रहेगा तो वायु जो है सतह से ऊपर की ओर उठती है। जब वायु सतह से ऊपर की ओर उठेगी तो वहाँ पर वायु का दबाव ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। और जहाँ पर वायु का दबाव ज़्यादा है उसे क्या कहेंगे? High pressure. और हवाएं जो हैं हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर फ्लो करती हैं, बहती हैं, ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो यदि हम यहाँ पर चूंकि लो प्रेशर का ये क्षेत्र है तो लो प्रेशर वाले क्षेत्र में हवाएं हाई प्रेशर से आएंगी और इधर भी जाएंगी, यानी कि इधर और इधर हवाएं जाती हैं। जब इधर हवाएं जाएंगी, ऊपर की ओर हवाएं जाएंगी, तो यहाँ पर ये हाई प्रेशर वाला जोन तो है ही, और इसके बाद इससे फिर इधर की ओर हवाएं जाएंगी, हाई प्रेशर से फिर लो प्रेशर की ओर हवाएं जाएंगी। और ये जो रीजन है ये सब पोलर लो प्रेशर, इसे आप हिंदी में कह सकते हैं उपध्रुवीय निम्न दाब वाला क्षेत्र, है ना। तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर यहाँ पर फिर हवाएं गई, और ऊपर वाला जो रीजन है, ऊपर वाले रीजन में भी हाई प्रेशर का ही रीजन है, वहां से ठंडी हवाएं नीचे की ओर आती हैं, तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर उधर से भी आ रही है, उधर से ठंडी हवाएं आ रही हैं और इधर से गर्म हवाएं जा रही हैं। तो इस इस तरीके से एक तरफ से शीत हवाएं और एक तरफ से गर्म हवाएं जब जा रही हैं तो इस वाले रीजन में शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की परिस्थितियां बनती हैं, निर्मित होती हैं। और ये वाला जो रीजन है, ये वाला रीजन वही ब्रिटेन और यूरोप से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जो देश हैं उससे संबंधित है, है ना। तो इस हिसाब से जो यूनिस तूफान है यह एक तरीके से आप कह सकते हैं कि शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात का ही एक उदाहरण है। और इससे पहले जो डडली चक्रवात के बारे में, डडली तूफान के बारे में मैंने आपको बताया, वो अभी इसी से जुड़ा हुआ है, है ना। तो ये पूरा का पूरा जो मामला है इसको मैं और थोड़ा सा ऐसे क्लियर कर दूं ताकि आपको और अच्छे से आप समझ पाएँ, है ना। तो ये हुआ लो प्रेशर, ये हुआ हाई प्रेशर, फिर ये हुआ लो प्रेशर और फिर ये हुआ हाई प्रेशर। तो इस तरीके से low pressure, high pressure, low pressure और हाई प्रेशर। मैंने अभी क्या बताया, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर ही हवाएं चलती हैं, यानी कि उच्च दाब से निम्न दाब की ओर हवाओं का फ्लो होता है, उनका प्रवाह होता है। तो हाई प्रेशर से जब लो प्रेशर की ओर जब हवाएं जाएंगी तो इस तरीके से और इस तरीके से ये चीज़ें होंगी। और ये मैंने आपको बताया कि शीत, ये मैंने आपको बताया कि ठंडी हवाएं या फिर शीत वायु, अब ये मैंने आपको बताया कि पोलर रीजन से ठंडी हवाएं और यह इस तरफ से, इस वाले रीजन से गर्म हवाएं, है ना, ये क्या है, गर्म हवाएं, है ना। तो ठंडी हवाएं और गर्म हवाएं जब मिल रही हैं तो ये शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की परिस्थिति निर्मित कर रही हैं और इसी के कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर बात की जा रही है। अब यहाँ पर थोड़ा हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि जो यहाँ पर एक स्टिंग जेट के कॉन्टेक्स्ट में भी बात की जा रही है। कहा जा रहा है कि आज जो ये तूफान आया है, यूनिस तूफान आया है, ये स्टिंग जेट भी इसमें एक परिस्थिति बनी है और उन्नीस सौ सतासी के बाद Britain में इस तरीके की जो एक मौसमी परिस्थिति बनी है, स्थिति देखने को मिली है, ये बहुत ही भयावह है। क्यों भयावह है? क्योंकि इसमें हवाएं बहुत ही तेज़ गति से और अनएक्सपेक्टेड वे में हवाओं का प्रवाह होता है। इसमें क्या होता है कि ये कहलाता है cold conveyor belt. Cold conveyor belt का मतलब एक तरीके से आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि हवाओं का जो प्रवाह है वो एक दिशा में जब हो रहा है और तो वो कन्वे कर रहा है, हवाओं को कन्वे करने वाला जो बेल्ट है, जो पट्टी है, उसे हम कन्वेयर बेल्ट के तौर पर जान सकते हैं। और यदि जो कन्वेयर बेल्ट है वो ठंडी हवाओं को एक तरफ से दूसरी तरफ तक भेज रहा है तो वो कोल्ड कन्वेयर बेल्ट हो जाएगा, या फिर ठंडी हवाओं के माध्यम से जो प्रवाह हो रहा है उसे आप मान सकते हैं। और दूसरा एक होता है warm conveyor belt. Warm conveyor belt, जहां एक तरफ कोल्ड कन्वेयर बेल्ट में ठंडी हवाओं का प्रवाह एक तरफ से दूसरी तरफ तक होता है, वो हवाएं कन्वे करती हैं एक एक तरफ से दूसरी तरफ। उसी तरीके से वार्म कन्वेयर बेल्ट में जो गर्म हवाओं का प्रवाह है एक तरफ से दूसरी तरफ तक होता है। बेल्ट मतलब आप इससे पट्टी के तौर पर, एक हवाओं की पट्टी के तौर पर आप इसे समझ सकते हैं। कन्वेयर मतलब कन्वे कर रहा है, एक तरफ से दूसरी तरफ तक वो हवाओं को भेज रहा है। गर्म हवाओं को भेज रहा है तो वार्म कन्वेयर बेल्ट, और ठंडी हवाओं का गमन हो रहा है, ठंडी हवाओं का प्रवाह हो रहा है उस पट्टी के माध्यम से तो कोल्ड कन्वेयर बेल्ट। तो अभी क्या हो रहा है, ये इस तूफान के माध्यम से इसमें ये देखा गया है कि कोल्ड कन्वेयर बेल्ट से जो ठंडी हवाएं हैं और जो गर्म हवाओं के अंदर की तरफ वो आ रही हैं, तभी तो चक्रवात का निर्माण हो रहा है, जो मैंने आपको मैप में भी बताया वहाँ पर कि शीत और गर्म हवाओं का जो प्रवाह एक दूसरे से मिक्स मिक्स हो रही हैं, मिल रही हैं, तो वो चक्रवात का निर्माण कर रही हैं। तो वही स्थिति यहाँ पर देखी जा रही है कि जब कोल्ड कन्वेयर बेल्ट से ठंडी हवाएं जो वार्म कन्वेयर बेल्ट है उसके अंदर से जब जा रही हैं, तो फिर एक स्थिति में बहुत तेजी से वो अंदर की ओर प्रवेश कर रही हैं और इस कारण से, इस तेजी के कारण, इस तेजी वाली जो स्थिति है, इस तीव्रता की स्थिति को ही स्टिंग जेट के तौर पर जाना जा रहा है। और इस कारण से यह जो परिस्थिति है, यह परिस्थिति अपने आप में बहुत ही वैज्ञानिकों के अनुसार माना जा रहा है कि बहुत ही दुर्लभ है। शायद कभी ऐसी स्थिति देखने को मिलती है कि जबकि कोल्ड कन्वेयर बेल्ट से तेजी से जो है ये हवाएं गर्म वाले रीजन में, वार्म कन्वेयर बेल्ट वाले रीजन में अंदर की ओर प्रवेश करती हैं। और इस कारण से ये जो विशेषता है, इस विशेषता के कारण यह जो आज तूफान आया है, यह तूफान अपने आप में बहुत ही प्रबल रूप धारण किए हुए है। और इसी कारण से ये इसकी जो चर्चा है चारों तरफ भी देखी जा रही है कि इसमें जहां एक तरफ कई जगहों पर बर्फबारी भी देखी गई है, वहीं कई तटीय इलाकों में बाढ़ वाली स्थिति भी देखी गई है, है ना। तो ये जो एक रीज़न है, यहाँ पर आपको समझने की आवश्यकता है कि कोल्ड कन्वेयर बेल्ट से, यानी कि ठंडी हवाओं वाले क्षेत्र से जो हवाएं नीचे से आ रही हैं, इस तरीके से जो ठंडी हवाएं हैं वो ऊपर से नीचे की ओर ही आ रही हैं और जो गर्म हवा है वो नीचे से ऊपर की ओर जा रही हैं। तो इस तरीके से जो स्थिति बन रही है, ये स्टिंग स्टिंग जेट, यानी जेट का मतलब क्या हुआ, बहुत तेज। जेट स्ट्रीम का नाम आपने सुना होगा ना, जेट स्ट्रीम में बहुत तेज गति से हवाएं चलती हैं। तो यहाँ पर भी एक बहुत ही कम समय के लिए, ऐसा नहीं है कि लंबी अवधि के लिए, बल्कि बहुत ही लगभग तीन से चार घंटे के लिए ही ऐसी परिस्थिति बनी है, है ना। और माना जा रहा है कि दस से बीस माइल पर आवर की गति से ये हवाएं इस दिशा में आगे बढ़ी हैं और इस कारण से इसे स्टिंग जेट की संज्ञा दी गई है। तो ये कुछ परिस्थितियां यहाँ पर सामने आती हुई दिख रही हैं वहाँ पे। और इसके प्रभाव के कॉन्टेक्स्ट में यदि हम बात करें तो जान माल की हानि वहाँ पर देखी जा रही है। जाहिर सी बात है, जब इतनी तेज़ गति से हवाओं का प्रवाह होगा, तूफान आएगा, तो उससे नुकसान होगा ही होगा। और साथ ही बड़ी संख्या में पेड़ों को भी नुकसान हुआ है, वनस्पतियों को भी नुकसान हुआ है। लोगों को घर में ही रहने की सलाह दी गई है। यहाँ तक कि वहाँ की सरकार ने सेना को भी तैनात रहने की बात कही है कि किसी भी विशेष परिस्थिति में, किसी भी आपदा वाली परिस्थिति में हम सेना के माध्यम से भी राहत कार्य मुहैया करवाएंगे। तो ये कुछ प्रभाव देखने को मिल रहे हैं ब्रिटेन और उसके आसपास के जो अन्य इलाके हैं, जैसे कि आयरलैंड है, स्कॉटलैंड है, अन्य जो यूरोप के कुछ हिस्से हैं उसके इर्द गिर्द के हिस्से हैं, वहाँ पर भी इस तरीके के प्रभाव इस तूफान के देखे जा रहे हैं। तो आज की चर्चा हम यहीं पर समाप्त करते हैं। आज की चर्चा के आधार पर जो सवाल बन सकता है उस सवाल को देख लेते हैं। हाल ही में चर्चा में रहा स्टिंग जेट क्या है?
इसकी उत्पत्ति और प्रभाव को समझाइए। बहुत ही सीधा सा सवाल है। स्टिंग जेट के बारे में आपको बताना है। इसको आप कोल्ड कन्वेयर बेल्ट और वार्म कन्वेयर बेल्ट के माध्यम से बता सकते हैं। जो मैंने आपको चित्र के माध्यम से बताने की कोशिश की है उसका आप डायग्राम बनाते हुए और इस तरीके से आप बता सकते हैं, है ना। एक तरीके से ये ट्रैप्ड हो जाता है, है ना। ये कोल्ड कन्वेयर बेल्ट और ये वार्म, है ना। और यहाँ पर जो है ये क्या बन रहा है, ये बन रहा है स्टिंग जेट, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको समझा सकते हैं, डायग्राम, एक रफ डायग्राम बना कर करके, और बता सकते हैं कि इस तरीके से जो परिस्थितियां बनती हैं यही स्टिंग जेट का निर्माण करती हैं, इसके क्या प्रभाव हो सकते हैं, इसके बारे में आपको बताना होगा। तो आज की चर्चा हम यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में अन्य महत्वपूर्ण खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।